नारायणपुर और कांकेर जिले की सीमावर्ती इलाके में नक्सल मोर्चे पर तैनात बीएसएफ के जवानों से भरी वाहन शुक्रवार को दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें 17 जवान घायल हो गए। बताया जा रहा है कि जवान एक बटालियन के हैं, जो बीएसएफ के मालवाहक वाहन में सवार होकर छुट्टी के लिए जा रहे थे। नारायणपुर एसपी पुष्कर शर्मा ने बताया कि कांकेर के रावघाट और नारायणपुर जिले के तड़ोकी के सीमा क्षेत्र के पास एक वाहन के पलट जाने से बीएसएफ के 17 जवान घायल हो गए। 17 जवानों में से चार पाँच जवानों को गंभीर चोटें आई हैं, उन्हें इलाज के लिए रायपुर ले जाया गया है। देर रात प्रदेश के उप मुख्यमंत्री एवं गृह मंत्री विजय शर्मा अस्पताल पहुंचकर घायल जवानों का हालचाल जाना।
ये जिला कांकेर और जिला नारायणपुर के सीमावर्ती एरिया में थाना रावघाट और ताड़ोकी के बीच का मामला है, जहाँ पे 162 बटालियन बीएसएफ की वाहन में उनके कुछ जवान सवार होकर आ रहे थे। दुर्घटनावश वो वाहन जो है पलट गई और उनके उसमें जो सवार कुछ जवान थे, जिसमें से सत्रह जवान को चोटें आई थी, उनको तुरंत जिला नारायणपुर के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। जवानों की हालत अभी सही है, उनका प्राइमरी उपचार कर दिया गया है। उसमें से करीब चार से पाँच जवान जिनको जिनकी स्थिति थोड़ी सी जिनको बेहतर इलाज की आवश्यकता है, तो उनको हम हायर सेंटर पे डॉक्टरों द्वारा रेफ़र किया गया है और तो उनको हम रायपुर ले जाने का व्यवस्था कर रहे हैं।